एक साल पहले जब लॉकडाउन लगा तो देश में ट्रकों के पहिये जहां थे वही थम गए ड्राइवर समेथ स्टाफ के आगे रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया था कुछ सामाजिक संस्थाऊं और सरकार की ओर से राशन पाने की व्यवस्था की गई लेकिन अभी तक ट्रांस्पोर्ट व्यवसाई ने वो रफ्तार नहीं पकड़ी जिससे कि उनकी हालत में सुधार हो सके प्रदेश में एक बार फिर कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है लोगडाउन जैसी स्थिती से फिलहाल तो सरकार इंकार कर रही है लेकिन पहियों को जिस रफ्तार से दोड़ना चाहिए था उतना काम नहीं मिल रहा इसी कारण ट्रांस्पोर्ट व्यापारी एक बार फिर चिंतित है हमारा जो ट्रांस्पोर्ट जगत था वो बहुत ही प्रभावित हुआ जिसका नतिज़ा ये हुआ कि 15 दिनों तक तो कंप्लीट हमारा ये जो लॉकडाउन रहा गाडियां खड़ी होगे जहां गाड़ी थी वहीं खड़ी होगे ट्रॉक ओपरेटरों की मानी तो कोरोना काल में जब सरकार को ज़रूरत थी तो हमने जान की चिंता नहीं की और कोरोना वार्जियर्स की भूमिका निभा कर लोगों तक राशन पहुचाया ताकि देश के बाशिंदों के आगे रोटी का संकट नहीं खड़ा हो लेकिन अब सरकार हमें नजर अंदाज कर रही है प्रदेश में एक बार स्थिती फिर वैसी बन रही है अगर संकट गहराता है तो हम सरकार का वापस साथ देनी को तयार है लेकिन सरकार ने जो वादे किये थे कम से कम उनको तो पूरा करे इस समय व्यापार की बात की जाए तो केवल 50 प्रतिशत ही बचा है ऐसे में हुकमरानों ने जो वादे किये थे वो पूरा नहीं कर रहे तो कम से कम हमारे साथ विवहार तो अच्छा करे लेकिन वो भी नहीं हो रहा कि सरकार ने बहुत बादे किये कि जो भी टूकन टैक्स है या गूड़्स टैक्स है उसको माफ कर दिया जाएगा कि अभी आपको जमा करानी की अब शकता नहीं है और इंस्रेंस के बारे में भी यह कहा कि जो भी गाड़ियों के डॉकमेंट्स थे कि वो डिले हो सकते हैं लेकिन उसमें कुछ माप्स भी की जाएगा और आपको जो गाड़ी के पेपर है वो तमाम पेपर को आभी आपको पूरा करने की कोई जूरूरत नहीं और वो बैलेड़ बाने जाएगे लेकिन उसके बाब दूत क्या हुआ कि आज सरकार ने हमने इतना साथ दिया हमरे ड्राइबरों की अपने हर्याना के अंदर जैसे हम गंदम के लिए गए वहाँ या रिफैंड हुआ इलानी की बात थी सरकार ही राशन था सरा तो तमाम लोगों के साथ पुलिस ने भी पार कर रोजी रोटी कमाने बालों की आगे जैस का तस खड़ा हुआ है कि सरकार साथ नहीं देगी तो फिर आखिर कौन हमें संकट से बाहर निकाल कर हमारा रहनुमा बनेगा इटीवी भारत के लिए बिलासपुर से शुभम राही की रिपोर्ट